सबसे बड़ा मुकदमा, सबसे बड़ी अदालत, सबसे बड़ी बहस, सबसे बड़ा फैसला।
जमीन केवल केवल रामलला के ही होनी चाहिए और वहीं पर दिव्य भव्य मंदिर का निर्माण विशाल रूप से सारी की सारी जमीन में मंदिर का निर्माण, कथा वार्ता सत्संग आदि भवन बननी चाहिए। इस प्रकार।
लाइए ना, लाइए ना, कब तक डराएंगे आप? लाइए ऑर्डिनेंस, लाइए, चलिए देखेंगे, हम भी देखेंगे। ला, ला, आप लाइए ऑर्डिनेंस, चलिए, हम तो कह रहे लाइए, बताइए।
हिंदुओं का सब्र इंतजार का टूट रहा है। मुझे भय है कि अगर हिंदुओं का सब्र टूटा तो क्या होगा, ये कोई नहीं कह सकता। इस पर तो।
Ram Mandir babri masjid विवादित जमीन कहें या कहें राजनीति का मुद्दा, राम मंदिर विवादित जमीन कहें या कहें वोट बटोरने का मुद्दा, इसी बात पे चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ हमारे दो सहयोगी जुड़े हुए हैं। हम सबसे पहले सत्यम के पास चलते हैं। सत्यम, ये आज सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर जो विवादित जमीन है राम मंदिर babri masjid की, उस पे फैसला सुनाने की बात कही थी, क्या रहा वो फैसला?
फैसला सुनाने की बात नहीं कही थी। दीपक मिश्रा जी ने कहा था कि 29 अक्टूबर को इस मामले की सुनवाई होगी, तो सुनवाई होगी और आज सुनवाई हुई। इसके बाद ये सुनवाई फिर अब जनवरी महीने के लिए टाल दी गई है। तो कहीं कोई फैसला आने वाला नहीं था आज। आज सिर्फ ये निश्चित होना था कि जो आगे की सुनवाई होगी उसकी रूपरेखा क्या होगी, कौन सुनवाई करेगा, चीफ जस्टिस खुद करेंगे या नई पीठ, क्योंकि दीपक मिश्रा जी ने कहा था उस समय पे जब लास्ट टाइम सुनवाई हुई थी कि इसकी सुनवाई करेंगे, एक नई पीठ इसकी सुनवाई करेगी। तो इस मुद्दे पे एक पूरी रूपरेखा तैयार होनी थी कि कब से सुनवाई शुरू होगी और कौन इसकी सुनवाई करेगा। तो आज यही था जिसका निर्धारण हो गया है कि चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, संजय जी और के एम जोसेफ, ये तीन जस्टिस हैं, ये तीनों लोग मिलके इसकी जनवरी 2019 से सुनवाई शुरू करेंगे और इसकी रूपरेखा यही तय हुई है।
भारत की सबसे उच्च न्यायालय ने इस, इस केस, ये जो राम मंदिर का विवादित मुद्दा है, इस केस की सुनवाई के लिए अगली जो डेट दी है वो दी है जनवरी 2019। चलते हैं हम कासिर के पास। कासिर, ये बताइए, अगर मैंने शुरुआत ही इस लाइन से करी थी कि राम मंदिर babri masjid विवादित जमीन कहें या कहें राजनीति का मुद्दा, अगर ये मुद्दा संभल जाता है, अगर ये इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट अ, कोई फैसला सुना देता है, तो उसके बाद क्या होगा?
देखिए, पहले तो इसका इतिहास में जाना पड़ेगा। उन्नीस सौ बानवे से ये मुकदमा और ये सब चीज़ें चल रही हैं, तो इसको संभालना और सुधारना इतना आसान नहीं है। लगातार राजनीतिकरण जिस तरीके से इस मामले का होता रहा है और फैसले आने से पहले नेता अपने फैसले सुना देते हैं, दोनों धर्मों की, एक धर्म की नहीं दोनों धर्मों की। अभी परसों ये या कल की बात है, गिरिराज सिंह का बयान आया, फिर सुब्रमण्यम स्वामी का बयान आया, फिर हो सकता है अभी असदुद्दीन ओवैसी का भी बयान आ जाए, तो ये सब चीज़ें जो है राजनीतिकरण उसका इतना हो चुका है कि उस पर लोगों की नज़र भी बनी गई है और एक बहुत हॉट टॉपिक बन चुका है देश का। लेकिन साथ ही साथ जब जिस तरीके से आपने कहा 19 जनवरी 2019 में ये फैसला आने वाला है और उसके बाद सीधा चुनाव, तो ये कहीं ना कहीं एक चुनाव पे भी असर पड़ेगा इस फैसले का कि क्या फैसला रहेगा, क्या चीज़ें रहेंगी, क्या हालात रहेंगे, उस सब पर भी ये सब डिपेंड करता है।
क्या असर पड़ सकता है चुनाव पे अगर सुप्रीम कोर्ट ने जनवरी में इसका फैसला दे दिया, तो इस फैसले का असर चुनाव पे क्या पड़ सकता है?
देखिए, चुनाव पे अभी मैं ऐसे डायरेक्टली तो कोई नहीं बता सकता कि क्या असर पड़ेगा, लेकिन हाँ ये एक गंभीर मुद्दा है क्योंकि जिस मुद्दे के ऊपर बीजेपी जो सत्ता में आई थी 2014 में, तो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में भी ये लिखा था कि कहीं ना कहीं कि हम लोग Ram Mandir बनाएंगे, ये मैनिफेस्टो में उन्होंने वादा किया था। अब चीज़ ये है कि आप कैसे बना सकते हो, ये डिसाइड करने का आपको अधिकार नहीं है, ये अधिकार है सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन अगर ये फैसला 19 के इलेक्शन से पहले आ जाता है तो कहीं ना कहीं बीजेपी के हित में सब चीज़ें जाती हुई दिखेंगी कि बीजेपी को एक सीधा सीधा जो है सुविधा मिलेगी और एक फ़ायदा मिलेगा सीधा सीधा। लेकिन अगर फैसला टल जाता है तो फिर वही विपक्ष को एक मौका मिलेगा कि झूठे वादे थे, इस टाइप से बातें हो रहेंगी।
आइए हम चलते सत्यम के पास। सत्यम, बात है जो इतिहास की, उस इतिहास के बारे में हमें कुछ बताइए कि इस विवादित जमीन का इतिहास क्या है।
देखिए, बहुत ही लंबा इतिहास है इसका। शुरू से अगर आप देखें, babri masjid एक विवादित ढांचा था, वहाँ पे ऐसा कहा जाता है कि मस्जिद थी बाबर ने बनवाई थी। हालांकि वो सही बात है ही नहीं, इतिहास में अगर देखेंगे वो मस्जिद बाबर ने बनवाई ही नहीं थी। वो बाबर का एक एक तरीके से कह सकते हैं उस समय पे वो होते थे, गवर्नर होते थे, तो उन्होंने अपने अपने राजा को खुश करने के लिए एक मस्जिद बनवाई, उसका नाम babri masjid रख दिया। यहाँ से ये विवाद शुरू होता है, बाबर का जिक्र ही नहीं था। उसके बाद आंदोलन किया गया, विश्व हिंदू परिषद ने, कार सेवकों ने आंदोलन करके उस विवादित ढांचे को 92 में तोड़ दिया, जहां से इस मुद्दे की असली राजनीति शुरू होती है। उस उसकी वजह से बहुत सारे एफआईआर भाजपा के जो वरिष्ठ नेता हैं लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी, इन लोग के ऊपर भी केस चल रहे हैं, क्रिमिनल ऑफेंस के केस चल रहे हैं अभी भी। तो उसके बाद से इस मुद्दे की राजनीति लगातार हो रही है। और 2014 आपने कहा, लेकिन भाजपा की पूरी राजनीति, जनसंघ की राजनीति ही Ram Mandir से प्रेरित है। 2004 में जब अटल जी अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी थी पहली बार, तो उस समय से ये मुद्दा चल रहा है कि Ram Mandir को लेके ही वो सत्ता में आते हैं और ये करते हैं। तो जो भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद, ये सब जो हैं, इन सब की राजनीति का केंद्र बिंदु, बजरंग दल, इन सब की राजनीति का केंद्र बिंदु Ram Mandir ही है। जी,
Ram Mandir ही है। योगी आदित्यनाथ लगातार कहते रहते हैं कि हम यहाँ Ram Mandir बनवाएंगे, हम Ram Mandir बनवाएंगे। 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि इस जमीन को तीन हिस्सों में बांट दिया जाए। क्या था वो फैसला हाई कोर्ट का?
देखिए, उस फैसले में हाई कोर्ट ने सीधा कहा था कि तीन तीन उसमें उन्होंने हिस्से करे थे उस जगह के।
एक हिस्सा रामलला का रामलला का और दूसरा एक ए, मैं नाम भूल रहा हूँ उसका क्या, निर्मोही अखाड़ा, और तीसरा सुन्नी वक्फ बोर्ड का, तीन दिए थे, जिसके खिलाफ जो रामलला और ये हिंदू पक्ष के लोग थे उन्होंने याचिका डाली सुप्रीम कोर्ट ने, और साथ ही साथ सुन्नी वक्फ बोर्ड ने भी डाली इसके खिलाफ। इसके खिलाफ अब जो है कार्रवाई रुकी हुई है जब से 2010 से। अब ये सुप्रीम कोर्ट के पास मामला आ चुका है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास जब मामला आया तो अभी तक इस पर कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाया है। लेकिन निष्कर्ष के लिए साथ साथ जैसे सत्यम बात कर रहे थे चुनाव की और भाजपा की, भाजपा की मतलब पूरी राजनीति इसी के ऊपर डिपेंड है। क्यों? आप इतिहास उठाकर देख लो, जिस तरीके से रथ यात्रा निकाली गई थी लाल कृष्ण आडवाणी के द्वारा, उसके बाद से भाजपा ने अपनी एक लय पकड़ी थी, भाजपा कहीं ना कहीं ऊपर उठकर आई थी, उसी के बाद से भाजपा ने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। तो भाजपा के लिए एक बहुत बड़ा मुद्दा है मुद्दा। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ और भी है यहाँ पर, अगर भाजपा बनवा देती है Ram Mandir या सुप्रीम कोर्ट मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है, Ram Mandir बन जाता है, तो कहीं ना कहीं भाजपा के लिए भी एक चिंता का विषय ये होगा कि भाजपा अगर राजनीतिकरण से अपनी देखे तो उसके पास आगे चुनाव लड़ने के लिए कोई मुद्दा नहीं बचेगा। ये बहुत गहरी बात है उनके लिए, इसलिए कहीं ना कहीं वो भी नहीं चाहते हैं कि पूरी तरीके से हो, उसको विवादित बनाना चाहते हैं वो लोग भी।
जी, राजनीतिकरण इसका लगातार हो रहा है।
इस प्रश्न पे मैं थोड़ा और ऐड करना चाहूँगा कि जब उस समय जो फैसला आया था तो हाई कोर्ट ने तो उसको तीन भागों में बांट दिया था। ये एक तरीके का समझौता था, ये एक तरीके का समझौता था हिंदू धर्म और निर्मोही अखाड़ा, रामलला और सुन्नी वक्फ बोर्ड में। लेकिन जब इसकी याचिका डाली गई तो याचिका स्वीकार करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि मुद्दा जो है वो उस वो दीवानी का है, मतलब वो ज़मीन किसकी है इसका मुद्दा है, ना कि इस मुद्दे के बंटवारे का। केस जो हाई कोर्ट में आया था वो ये नहीं आया था कि आप इसको बांट दीजिए और हम लोग को संतुष्ट करिए। मुद्दा ये था कि इस पर मालिकाना हक किसका है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये कहते हुए कि बंटवारे का कोई मामला ही नहीं था और इस याचिका को स्वीकार किया और सुनवाई शुरू की, जो अभी अब 2019 में होगी।
जी, इस पे लगातार राजनीतिकरण होता रहता है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि ये जमीन किसकी है उस पे हम फैसला सुनाएंगे। मगर अगर ये होता है सत्यम, अगर होता है कि किसी एक पक्ष के हित में कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट सुना देता है, इससे पहले 2010 में हाई इलाहाबाद हाई कोर्ट ने तीन हिस्से में जमीन बांट दी थी, तीनों में से कोई भी खुश नहीं था। अगर अब सुप्रीम कोर्ट इस इस जमीन को किसी एक के पक्ष में दे देता है तो इसके क्या परिणाम, क्या चीजें हो सकती हैं?
देखिए, पहली बात तो सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों का सम्मान करना होगा, लेकिन जहाँ पे जब ऐसे बहुत ही सेंसिटिव इश्यूज आते हैं जो आस्था का विषय है और ख़ास तौर पे हमारा देश विविधताओं से भरा देश है। अभी आप देख रहे हैं कि सबरीमाला मंदिर पे आया जो फैसला, वो जो फैसला आया है वो लोगों को नहीं सही नहीं लग रहा है, तो उसके खिलाफ लोग लोगों के अंदर आक्रोश की भावना है। निश्चित तौर पे अगर किसी एक पक्ष को, किसी एक पक्ष के खाते में, पाले में ये निर्णय जाता है सुप्रीम कोर्ट का, तो ज़रूर कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट तो होंगे ही, निश्चित तौर पे कुछ दिक्कतें तो आएंगी ही। लेकिन निर्भर ये करता है कि सुप्रीम कोर्ट जैसे कहा गया कि तथ्यों के हिसाब से और साक्ष्यों के हिसाब से फैसला आया गया कि क्या साक्ष्य हैं, तो सुप्रीम कोर्ट किन साक्ष्यों को मान के, किन चीज़ों को मान के वो फैसला देता है, ये देखना बहुत ही महत्वपूर्ण होगा।
जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सम्मान करना चाहिए। इससे पहले भी कई बार इस ज़मीन के को लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका दायर हो चुकी हैं। कुछ आप कासिर बता सकते हैं कि क्या थी वो याचिकाएं, क्या थी उसमें जो मांग करी गई थी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के लिए?
देखिए, मांग उनकी ये थी कि दोनों बोर्ड की कि हमें ज़मीन मिले और हमारे राम रामलला का वहाँ मंदिर बनाए, ये थी उनकी मेन मांग। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट और जब कोर्ट में मामला जाता है तो कोर्ट वहाँ धर्म और आपकी आस्था नहीं देखती है, वो तथ्यों को देखती है, वो तथ्यों के ऊपर फैसला सुनाएगी। और कोर्ट ने साफ कर दिया है कि ये फैसला जो है तथ्यों के ऊपर होगा। इससे पहले अभी हाल ही में एक और फैसला आया था कि ये मस्जिद को लेकर आया था कि मस्जिद ज़रूर अनिवार्य नहीं है आपको नमाज़ पढ़ने के लिए। तो ठीक उसी तरह से इसका भी फैसला होगा। और सबको, मैं ये मानता हूँ, मेरा पर्सनली मानना है कि सबको उसको तरीके से लेना चाहिए जो भी सुप्रीम कोर्ट है, क्योंकि हमारे देश की सर्वोच्च न्यायालय है और हमें उस फैसले को मानना चाहिए, वो किसी के भी पक्ष में आए। और ये अपील भी हम लोग नवभारत हम की तरफ से हम करते हैं कि लोग इसको कुछ धर्म के ऊपर अपने ना लें, आस्था के ऊपर ना लें, जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो सबके हित के लिए ही रहेगा।
जी देखिए, ऐसा है कि अभी तक जितने भी फैसले आए हैं कई बार इस पे विवाद हुआ है, कई बार इस इन कोर्ट के फैसलों का राजनीतिकरण हुआ है। बीजेपी का जो मेन मुद्दा इलेक्शन जीतने का था वो यही था कि हम राम मंदिर बनाएंगे, हम राम मंदिर बनाएंगे। अगर इस पे फैसला आ जाता है, इसके बाद राजनीति में जो लोग हैं उनके पास क्या मुद्दा बचेगा, क्योंकि ये तो खत्म हो जाएगा अगर सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला सुना दिया तो।
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण इस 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 बात के आप इसी से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आ, मंदिर के पक्ष से वकील हैं वो हरीश साल्वे जी हैं, जिन्होंने यूनाइटेड नेशंस में भी बीजेपी का और भारत सरकार का पक्ष रखा था कई मुद्दों को लेके, जिनमें से एक जो जासूस, नाम मैं भूल रहा हूँ, जो पाकिस्तान में जासूस कैद है, उसका बीच में बहुत विवाद हुआ था, उस मुद्दे को भी हरीश साल्वे ने ही देखा था। और जो मुस्लिम सुन्नी वक्फ बोर्ड की तरफ से वकील हैं वो कपिल सिब्बल हैं, जो कांग्रेस के लीडर हैं। तो निश्चित तौर पे ये इस मुद्दे का राजनीतिकरण पहले ही हो चुका है, पहले ही हो चुका है। आप एक पक्ष का वकील जो है वो भाजपा का वकील है और एक पक्ष का वकील कांग्रेस का वकील है, और वो दोनों आपस में तर्क कर रहे हैं। इसके बाद क्या मुद्दे होंगे फैसला आने के बाद, ब्लेम गेम जिसको आप कह सकते हैं कि अगर भा, भाजपा के हित में फैसला आता है तो भाजपा उसको निश्चित तौर पे भुनाने की कोशिश करेगी। अगर भाजपा के सुन्नी वक्फ बोर्ड के हित में आता है तो भी भाजपा भुनाने की कोशिश करेगी कि कांग्रेस हिंदू विरोधी है, ऐसा तमगा उन पे लगा के वो उस, इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश करेगी, क्योंकि कपिल सिब्बल कानून मंत्री रह चुके हैं कांग्रेस के और अभी भी कांग्रेस के ही नेता हैं, वो केस लड़ रहे हैं, तो वो अपना ब्लेम गेम करके ही इस मुद्दे को भुनाने की पूरी कोशिश करेंगे।
जब तक कोर्ट में फैसला चल रहा है, जब तक कोर्ट में केस चल रहा है, तब तक इस फैसले, इस केस का, इस राम मंदिर babri masjid जमीन के विवाद का राजनीतिकरण होता रहा है। अगर इसका फैसला आ जाता है तो सत्यम का कहना है कि इसके बाद भी इसका राजनीतिकरण होता रहेगा। ये था हमारा विश्लेषण कि राम मंदिर babri masjid का जो मुद्दा है, जो विवाद है, उस पे क्या-क्या हो सकता है और इसका इतिहास क्या था। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Navbharat Today. मैं आपके साथ था सुजीत मिश्रा।
Navbharat Today की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को करें like, subscribe and don't forget to hit the bell icon.